हेलो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो होने वाला है, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज के वीडियो में हम जानेंगे multimeter के बारे में, अर्थात जो multimeter होता है वो क्या होता है, अर्थात इसका हम यूज़ कहाँ पर करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जो multimeter होता है बेसिकली वो हमारा एक इलेक्ट्रॉनिक्स device होता है, जिसका हम यूज़ विभिन्न टाइप के पैरामीटर जो होते हैं उनको measure करने में किया जाता है। पैरामीटर जैसे हमारा हो गया voltage हो गया, current हो गया, resistance हो गया। इसके अलावा जो हमारे ट्रांजिस्टर होता है उसके जितने भी पैरामीटर होते हैं उनको हम multimeter के द्वारा measure कर सकते हैं। जो multimeter होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक हमारा होता है डिजिटल multimeter और दूसरा हमारा होता है एनालॉग multimeter. तो ये जो हमारे पास जो ये है, ये हमारा एक डिजिटल multimeter है। डिजिटल multimeter में एक डिस्प्ले होती है और यहाँ पर एक नॉब होती है, जिसको हम घुमा कर अब जो जिसको measure करना होता है उसको वहाँ पर सेट कर लेते हैं। और एनालॉग multimeter में क्या होता है, यहाँ डिस्प्ले नहीं होती, यहाँ पर एक डिफ्लेक्शन आर्म होती है और उसके नीचे पैटर्न बने होते हैं। तो आज हम इस डिजिटल multimeter के बारे में जानेंगे। Multimeter में जो ये सिंबल बने होते हैं इनके बारे में जानेंगे तथा इनका यूज़ कहाँ कहाँ हम करते हैं और इनका क्या क्या यूज़ होता है। जो सबसे पहला हमारे सिंबल है वो we type का है, अर्थात वी है, इसके ऊपर एक लाइन है, उसके नीचे डॉट डॉट है। तो जो हम लोग जानते हैं कि जो voltage होता है, voltage हमारा दो प्रकार का होता है, एक एसी voltage होता है और एक डीसी voltage होता है। एसी voltage जो होता है उसका हमारे जो सिंबल होता है इस प्रकार का होता है, डीसी जो होता है वो एक स्ट्रेट लाइन होती है। तो यहाँ पर जो दिखाया गया है वो हमारा डीसी voltage है, अर्थात अगर हमें डीसी voltage को measure करना होता है तो हम इसको यहाँ पर सेट कर लेते हैं। और इसमें भी रेंज दी होती है, जैसे कि 200 मिली, मिली वोल्ट, 2000 मिली वोल्ट, 20 वोल्ट, दो, 200 वोल्ट, 1000 वोल्ट। और multimeter में दो हमारी लीड होती हैं, एक होती है रेड, एक होती है ब्लैक। जो ब्लैक होती है उसको नीचे कॉमन में जो होता है उसको लगा लेते हैं और रेड वाली बीच में लगाते हैं। अगर हमें एम्पियर को measure करना होता है तो इसको हम ऊपर लगाते हैं, अन्यथा नीचे हम इसको बीच में लगा देते हैं। चूँकि अब हमको डीसी voltage चेक करना है, इसलिए हम यहाँ पर voltage पर, डीसी voltage पर हम इसको सेट कर लेते हैं। अब हमारे पास ये एक बैटरी है, ये 9 वोल्ट की बैटरी है, इसको हमें measure करना है। तो 9 वोल्ट की बैटरी, इसलिए इसको हम 20 पर सिलेक्ट कर लेते हैं, अर्थात जितना हमके हमें voltage measure करना होता है उससे हम अधिक की रेटिंग पर इसको हम सिलेक्ट करते हैं। तो 9 वोल्ट है, इसको हम 20 वोल्ट पर सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसको हम देखते हैं कि इसमें कितना voltage है। इसको देखते हैं तो ये माइनस नाइन पॉइंट सिक्स वन दिखा रहा है। तो माइनस इसलिए दिखा रहा है क्योंकि इसकी पोलरिटी चेंज है, अर्थात हम इसकी पोलरिटी चेंज करके देखते हैं। अब अब ये प्लस में दिखा रहा है, तो इसकी जो रेटिंग है 9.61 है। तो इस प्रकार से हम किसी डीसी voltage को measure कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हमारा है दूसरा सिंबल ये वाला, जो ये हम सिंबल है एसी का सिंबल है, अर्थात जब हमें एसी voltage को measure करना होता है तो हम इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि हमारे घरों में इस टाइप का कोई सॉकेट बना होता है। तो अगर एसी को मेज़र करना होता है तो जैसे कि आप लोग सब जानते होंगे कि हमारे जो घरों में एसी आती है वो 220 वोल्ट आती है, तो इसलिए इसको हम दो से दो सौ पर ना सिलेक्ट करके 750 पर सिलेक्ट कर लेते हैं। और जो हमारे सॉकेट होता है, एक टर्मिनल एक लीड यहाँ पर लगाते हैं, एक दूसरी यहाँ पर लगाते हैं और हमारा हम जो voltage को होते हैं उसको मेज़र कर लेते हैं। और नेक्स्ट हमारा है ए, ए मतलब एम्पियर। अगर हमें करंट को मेज़र करना होगा तो हम इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। और करंट को मेज़र करने के लिए जो ये वाली लीड है बीच वाले इसको लगा के ऊपर लगा लेते हैं। और करंट को मेज़र करने के लिए हम जैसे हम जानते हैं हमारे पास एक बैटरी है और ये यहाँ पर एक लोड है। करंट को मेज़र करने के लिए हम जानते हैं कि सीरीज में मेज़र करते हैं, इसलिए यहाँ पर एक वायर को ब्रेक कर लेते हैं और यहाँ पर हमें दो टर्मिनल एक इधर एक इधर मिल जाता है और एक लीड यहाँ पर लगा देते हैं, एक लीड यहाँ पर लगा देते हैं, जिससे हमारा जो डीसी करंट होती है वो हमें पता चल जाती है। अर्थात हम अगर एम्पियर या करंट को मेज़र करना हो तो हम इसको सीरीज़ में लगाते हैं। नेक्स्ट हमारा सिंबल है इस टाइप का सिंबल है, अर्थात ये जो ओम का सिंबल है, अगर हमें resistance का measure करना होता है तो हम इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि ये हमारे पास एक रजिस्टर है, इसको हमें measure करना है तो इसको हम कैसे measure कर सकते हैं, कितनी रेटिंग का ये resistance है। तो इसको एक लीड हम इधर लगाते हैं इस टर्मिनल पर, एक इस टर्मिनल पर लगाते हैं और जो यहाँ पर इसको सिलेक्ट करते हैं सबसे लो पर सिलेक्ट, अर्थात 200 ओम पर इसको हम सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर हमें कोई रीडिंग नहीं दिखाई दे रही, इसलिए हम इसको और बढ़ाते हैं, 2000 ओम पर कर लेते हैं। अब देखते हैं, अब यहाँ पर आ गए चार सौ तिरसठ ओम। अर्थात अगर हमें कोई resistance की वैल्यू measure करना होता तो हम सबसे लो से स्टार्ट करते हैं, फिर इसको आगे बढ़ाते हैं। तो इस जो रजिस्टर की वैल्यू आई है वो हमारी चार सौ तिरसठ ओम आई। तो इस तरह से हम किसी भी रजिस्टर की वैल्यू को हम measure कर सकते हैं। और नेक्स्ट सिंबल है, हमें इस तरह का सिंबल कुछ बना हुआ है, ये वाला सिंबल। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक ये जो सिंबल ये बना है ये बजर का सिंबल है और यहाँ पर दूसरा जो है वो हमारा है डायोड का। अर्थात यहाँ पर हम सिलेक्ट करके किसी डायोड को measure कर सकते हैं कि वो जो डायोड है वो हमारा डायोड शॉर्ट सर्किट है या ओपन सर्किट है। और इसके द्वारा हम किसी वायर की कॉन्टिन्यूटी भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास ये वायर है, देख लेते हैं इसकी कॉन्टिन्यूटी हम चेक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर एक इस टर्मिनल पे एक टर्मिनल लगा लेते हैं तो ये वायर जो हमारा है सही, इसलिए बजर की बीप की आवाज़ आ रही है। और दूसरे वायर का हम चेक कर लेते हैं इसमें बीप की आवाज़ नहीं आ रही, अर्थात ये जो वायर है ये कहीं ना कहीं ओपन सर्किट, अर्थात इस तरह से हम किसी भी वायर की कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं। और नेक्स्ट हमारा जो सिंबल है इस प्रकार का सिंबल बना है, अर्थात ये जो सिंबल है एक सिग्नल है, अर्थात यहाँ से हम किसी सिग्नल को इस पर सिलेक्ट करें तो करेंगे तो यहाँ पर एक सिग्नल जनरेट हो जाएगा। अर्थात जब हमें किसी जैसे कोई बजर है, बजर को अगर मेज़र करना है, टेस्टिंग करनी है, तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर ये जो multimeter है ऑटोमेटिक एक सिग्नल जनरेट करता है और इसको हम जब यहाँ पर इसको लगाएंगे दोनों टर्मिनल तो ये जो बजर है ये बजने लगेगा। अर्थात हम इससे चेक कर सकते हैं कि बजर कोई भी या सही है या नहीं सही है। और नेक्स्ट जो हमारा सिंबल है इस तरह का एच एफ ई लिखा है, तो इसके द्वारा हम जो ट्रांजिस्टर होते हैं उसके जो पैरामीटर होते हैं, जैसे अल्फ़ा पैरामीटर हुआ, बीटा पैरामीटर हुआ, तो यहाँ पर उसको हम सिलेक्ट करके देख लेते हैं कि अल्फ़ा और बीटा जो पैरामीटर होते हैं उनको हम चेक कर सकते हैं। यहाँ पर एक सिंबल है एन पी एन और पी एन पी का, तो इसके द्वारा हम किसी ट्रांजिस्टर को ये चेक कर सकते हैं कि कौन सा ट्रांजिस्टर एन पी एन है या पी एन पी है। तो इस तरह से यहाँ ट्रांजिस्टर की टेस्टिंग कर सकते हैं। ट्रांजिस्टर की टेस्टिंग के लिए हम एक अलग से वीडियो बना देंगे, क्योंकि इसमें बताने से ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हम इसके लिए एक अलग से वीडियो बना देंगे। I hope आपको लोगों की समझ में आ गया होगा कि जो multimeter होता है उसका हम यूज़ कैसे कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।